हाई अभरुटियों विल्कम बैक तो माई चैनल तो कैसे आप सब आए वाइप सब बच्छे हूंगे टॉप 5 बाइक अंडर 2 लाइक तो आज की वीडियो में बात कुरेंगे टॉप 5 बाइक से बारे में जो अंडर 2 लाइक से तो अगर आपको इस बाइक के बारे में सब कुछ जाना है तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना हो और अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को TVS की Apache 204V जैसा के आप सब को पता ये बाइक mileage और performance के मामले में काफी अच्छे है इस बाइक में आपको LED headlights मिलते हैं LED T lights मिलते हैं फुली digital instrument console मिलता है और इसमें आपको बहुत सारे advanced feature मिलते हैं like Bluetooth और navigation का भी option मिलता है अगर बात करें इस बाइक की engine specs के बारे में तो इसमें आपको 197.5cc का 4 stroke single cylinder oil cooled fuel injector BA6 compliant engine मिलता है और इसमें आपको maximum power मिलते है 20.5 bhp की और maximum torque मिलता है 16.8 newton meter का और इस बाइक में आपको 5 speed gearbox मिलती है इस बाइक में 6 gear होना चाहिए था बाट इसमें आपको 5 gear ही मिलते है और इस बाइक में आपको slipper clutch मिलता है और down shifting और up shifting भी मिलती है इसमें आपको telescopic front fox मिलते है और rear में monoshock suspension मिलता है 270 mm की front disc मिलती है और 240 mm की rear disc मिलती है with standard dual channel ABS और इस बाइक की इंजन refinement काफी अच्छे है इसमें आपको 140 km per hour की top speed मिलती है और 35-40 km की MPL की mileage मिलती है इस बाइक की top end performance काफी अच्छे है इस बाइक की expected extra room price of 1,28,000 और on room price है 1,48,000 अगर बात करें इस बाइक की engine displacement के बारे में तो इसमें आपको 199.5 CC का 4-stroke single cylinder liquid cool BA6 compliant engine मिलता है इसमें आपको maximum power मिलती है 24.5 BHP की और maximum talk मिलता है 18.6 Nm का और इसमें आपको 6-speed transmission मिलती है इसमें आपको conventional clutch मिलता है इसमें आपको slipper clutch का option नहीं मिलता है अगर बात करें इस बाइक की suspension type के बारे में तो इसमें conventional telescopic front fox है और रियर में mono shock suspension है इसमें 300 mm की front disc है और 230 mm की rear disc है with single channel ABS इस बाइक में dual channel ABS होना चाहिए था क्योंकि ये 200cc की बाइक है इसमें आपको halogen head lights मिलते हैं LED tail lights मिलते हैं इस बाइक में LED head lights भी होनी चाहिए थी बट यहाँ पे आपको बस halogen head lights से मिलते हैं और LED tail lights मिलते हैं और इसका जो console है वो आपको analog plus digital मिलता है तो यहाँ पे इस बाइक में आपको digital instrument console मिलना चाहिए था तो बात करें इस बाइक की top speed के बारे में तो इसमें आपको 145 km per hour की top speed मिलती है और 35-40 km की mileage मिलती है तो इस बाइक की mileage काफी अच्छी है तो जे थार्ड नमर पर बाइक है वो है Yamaha MT-15 BA6 variant यह एक premium naked street fighter बाइक है इस बाइक की एक showroom price है 1,40,000 और on-road price है 1,65,000 और इस बाइक का design और look काफी अच्छा है इसमें आपको 155.1cc का liquid cool fuel injected BA6 compliant engine मिलता है 18.5 dhp का 13.9 mm का talk मिलता है और इसमें आपको 6-speed transmission मिलती है इसमें आपको VVA और assistance super clutch का option मिलता है इसकी top end performance काफी अच्छी है जैसा कि आप सबको पता है Yamaa की bikes काफी अच्छी top end performance देती है 282 mm की front disc मिलती है 220 mm की rear disc मिलती है with single channel ABS इस bike में dual channel ABS होना चाहे था वाट इसमें आपको बस single channel ABS का option मिलता है इसमें आपको LED headlights मिलेंगी LED till lights मिलेंगी और fully digital instrument console मिलेगा और इसमें आपको कुछ safety features में मिलते हैं जैसे की side stand engine cutoff switch का option मिलता है और ये bike delta box frame पे based है और इस bike को आप value for money की bike बोल सकते हैं तो अगर बात करें इस bike की top end performance के बारे में तो इस bike की top end performance काफी अच्छी है इस bike में आपको 140 km per hour की top speed मिलती है और 40 to 42 की MPL की mileage मिलती है तो इस bike की mileage काफी अच्छी है तो जो second number पे bike है वो है Bajaj Domino 250 BA6 variant ये एक premium segment की touring bike है इस bike की extra room price है 1,60,000 और इस bike की on road price है 1,85,000 इसमें आपको 249 CC का 4 stroke single cinder liquid cool fuel injector DOHC BA6 compliant engine मिलता है जिसमें आपको 27 BHP का maximum power मिलता है को 3.5 Nm का talk मिलता है और 6 speed transmission मिलती है और इसमें आपको 300 mm की front disc मिलती है 230 mm की rear disc मिलती है with standard dual channel ABS और इसमें आपको LED headlights मिलती है LED headlights मिलती है fully digital instrument console मिलता है और ये bike अपनी segment में best touring bike है और इस bike में आपको 150 km per hour की top speed मिलती है और 35 KMP की mileage मिलती है और इसमें आपको upside down front fox मिलेंगे और येर में mono shock suspension मिलता है तो ये bike अपनी segment में काफी अच्छी है तो जो फर्स नमर पर bike है वो है Yamaha R15 V3 BA6 variant इस bike की on road price है 1,73,000 और इस bike की performance और top end performance काफी अच्छी है जैसा कि आप सब को पता है ये bike youth की काफी favorite है क्योंकि ये काफी जादा aggressive और fast है ये aerodynamic design पे based है और इस bike में आपको 155.5 cc का 4 stroke single cylinder liquid cool fuel injected BA6 compliant engine मिलता है जो maximum power generate करता है 18.6 newton meter का और maximum torque produce करता है 14.1 newton meter का और इस bike में आपको 6 speed transmission मिलती है और इस में आपको VVA slipper clutch का option मिलता है जो की काफी अच्छा है और इस में आपको conventional telescopic front fox मिलते है और ये में monoshock suspension मिलता है इस bike में 282 mm की front disc है और 220 mm की rear disc है with the standard dual channel EBS so इस bike की braking system क काफी अच्छी है इस में आपको twin LED headlights मिलते है LED LED lights मिलते है और negative display वाला fully digital instrument console मिलता है और इस में आपको 150 plus की top speed मिल और इस bike की mileage काफी अच्छी है इस में आपको 40 to 45 k MPL की mileage मिलती है so ये थी top 5 bikes under 2 lakhs so I hope ये वीडियो आपको फसंद आए होगी तो अगर आपको इस वीडियो मे और चैनल को स्ब्सक्राइब पर लिजेगा जो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बबाई टेक केर